Hello everyone, welcome to Sonam classes. आज हमारा टॉपिक है पावर सीरीज पर। Mathematical Analysis में टॉपिक आता है हमारा पावर सीरीज। तो आज हम ये स्टार्ट करते हैं। पावर सीरीज कौन सी होती है? जैसे कि हमने पढ़ी हुई है इनफाइनाइट सीरीज। इनफाइनाइट सीरीज यानी कि इस फॉर्म की summation n from zero to infinity a n x की पावर एन, मतलब जब आप एन को जीरो लोगे तो क्या बनेगा, a naught x raise to power zero, one लोगे तो ए वन एक्स की पावर वन, टू लोगे तो ए टू एक्स की power two and a three x की power three plus up to up to up to so on, क्योंकि एन जीरो से कहा जा रहा है अप टू इन्फिनिटी। तो इसी तरह से हमारी जो सीरीज है वो कैसी सीरीज होगी, इनफाइनाइट सीरीज। तो देखो हमने लिखा भी है कि एक infinite series of the form summation n from zero to infinity a n x की power n is called the power series in x. यानी कि यहाँ पर जो हमारी टर्म आप देख रहे हो, जैसे यहाँ ए नोट है, ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ये तो है कॉफिशिएंट, और यहाँ पर x की पावर ज़ीरो, x की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर थ्री, तो ये जो है हमारी पावर सीरीज किस में है, x में। तो जब इस फॉर्म की कोई इनफाइनाइट सीरीज आती है तो उसे हम, अगर वो x में बात कर रहा है तो उसे x में पावर सीरीज बोलेंगे, और ये जो ए एन हैं यानी कि a naught, a one, a two, a three, इन्हें हम क्या कॉल करेंगे, कॉफिशिएंट। फिर उसके बाद ये तो हो गया पावर सीरीज की बात। अब पावर सीरीज की convergence की बात आती है कि convergence में हमारे पास क्या क्या आएगा। तो convergence में वो क्या कहता है कि भाई अगर तो आपका x ही क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अगर आप x को जीरो ले लोगे तो अगर आप देखो यहाँ पर ये जो पावर सीरीज है ये थी ना हमारी, है ना, x को जीरो ले लोगे तो ये फिनिश, जीरो ले लोगे ये फिनिश, जीरो ले लोगे ये फिनिश, सारी टर्म फिनिश हो जाएंगी यहाँ से यहाँ तक, सिर्फ कौन बचेगा, ए नोट। इसका मतलब जो सम है वो सिर्फ क्या बन गया, ए नोट। तो इसका मतलब तो जब भी हमारा x क्या होगा, जीरो, तो उसका सम कोई फाइनाइट नंबर आ जाएगा, और सम फाइनाइट नंबर आ जाएगा, इसका मतलब क्या है कि वो पावर सीरीज हमारी क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट। तो सिंपल सा एक वो हमारा केस निकला कि अगर तो x हमारा जीरो है तो फिर हर पावर सीरीज क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। क्लियर। तो हमने क्या किया, अगर x हमारा क्या है, जीरो, जीरो है तो हमारी हर पावर सीरीज क्या होगी, कन्वर्जेंट। पर अब बात आती है, हम तीन केसेस और डिस्कस करते हैं। भाई मान लीजिए हमारा x जीरो को हमने साइड पर रख दिया, क्योंकि जीरो में तो हमने डिस्कस कर लिया। कहते हैं जीरो को छोड़कर अगर आपकी एक्स की किसी भी वैल्यू के लिए वो कन्वर्ज नहीं करता, ध्यान से सुनना क्या चीज है, अगर जीरो के अलावा, क्योंकि जीरो पर तो है ही सही कन्वर्जेंट है ना, जीरो के अलावा अगर वो कोई भी वैल्यू पे कन्वर्ज नहीं कर रहा है तो उसे हम क्या कॉल करेंगे, नोवेयर कन्वर्जेंट। अगर वो जीरो के अलावा किसी पर भी कन्वर्ज नहीं कर रहा, कन्वर्ज मतलब एक पर्टिकुलर नंबर की और अप्रोच करना है ना। यहाँ पर तो खैर सीक्वेंस नहीं है, सीरीज की बात हो रही है, तो यहाँ पर उसके सम की बात हो रही है कि हमारे पास क्या सम आएगा। तो वो क्या कह रहा है कि अगर x की किसी भी वैल्यू के लिए कन्वर्ज नहीं करता है तो हमारे पास क्या आएगा, नो वेयर कन्वर्जेंट। तो उसे हम क्या बोलेंगे कि हमारी सीरीज कैसी है, नो वेयर कन्वर्जेंट। कहते हैं अगर ऐसा हो, चलो जीरो के लिए तो करता ही करता है, बाकी सभी वैल्यूज के लिए भी कर जाए, तो इसका मतलब तो क्या हो गया, अगर हमारे पास कोई ऐसा एक्स हो जहां पर हर एक्स के लिए वो सीरीज क्या कर रही हो, कन्वर्ज, तो उसे क्या कॉल करेंगे हम, एवरीवेयर कन्वर्जेंट। मतलब जीरो पर तो करती करती है, इसीलिए इसने जीरो को छोड़ा, जीरो को छोड़कर अगर कहीं पर भी कन्वर्ज नहीं करी तो उसे हम कॉल करेंगे नोवेयर कन्वर्जेंट। अगर जीरो पर तो करती करती है, बाकी सब पर भी कन्वर्ज कर रही है, इसका मतलब सब एक्स के लिए कर रही है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एवरीवेयर कन्वर्जेंट। ठीक है, फिर थर्ड केस आता है कि भाई ऐसा भी तो हो सकता है, भाई इसने कहा जीरो को तो अलग छोड़ दो, भाई किसी पर भी नहीं करी, इसने कहा सब पर कर रही है। अब ये भी तो हो सकता है ना कुछ पर कन्वर्ज करे और कुछ पर कन्वर्ज ना करे। तो हमने क्या लिखा थर्ड केस में, जब हमारी सीरीज कन्वर्ज करती है एक्स की कुछ वैल्यूज के लिए तो कन्वर्ज कर रही है, अब कुछ के लिए नहीं करी तो वहां क्या कर रही है, वहां डाइवर्ज कर रही है। क्लियर होगी ये चीज कि x की कुछ वैल्यू के लिए तो कन्वर्ज कर रही है और बाकी के लिए क्या कर रही है, डाइवर्ज। तो कहते हैं कि जो हमारे ये जो x हैं, जिन जिन x पर वो कन्वर्ज कर रही है उनको कलेक्ट कर लेंगे। जिन जिन x पर हमारी इनफाइनाइट सीरीज क्या कर रही है, कन्वर्ज, उन्हें हम क्या कर लेंगे, कलेक्ट। फिर कलेक्ट करने के बाद हम उसको क्या बोलेंगे कि ये जो है हमारा रीजन क्या है, कन्वर्जेंस का। समझ गए, यानी कि अगर आप वो वो एक्स ले लेते हो जिन पर कन्वर्ज कर रही है तो उन पॉइंट्स की कलेक्शन क्या कहलाती है, रीजन ऑफ कन्वर्जेंट। क्लियर हो गया। तो ये हमने टोटल केस डिस्कस करे हैं। जब x हमारा जीरो है तो हर पावर सीरीज क्या होती है, कन्वर्जेंट, और जब हमारा x तो जीरो पर तो कन्वर्जेंट है, जीरो को छोड़कर अगर किसी x के लिए कन्वर्जेंट नहीं है तो नोवेयर कन्वर्जेंट, और अगर हर x के लिए है तो एवरीवेयर कन्वर्जेंट। अगर कुछ पॉइंट्स के लिए कन्वर्ज करती है तो उन पॉइंट्स की कलेक्शन को हम क्या बोलेंगे, रीजन ऑफ कन्वर्जेंट। क्लियर। अब उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है radius of convergence.
तो हमारा टॉपिक क्या आया? Radius of convergence. अब ये रेडियंस, सॉरी रेडियंस, रेडियस क्या है? Radius of convergence. ठीक है, मैंने थोड़ा सा गलत कॉल कर दिया था, रेडियंस बोल दिया था, Radius of convergence. अब देखो क्या है Radius of convergence, क्या है रेडियस, यानी कि हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, अब उन्होंने क्या बोला है? एक्सेप्ट एवरीवेयर कन्वर्जेंट। उसने क्या बोला है? एक्सेप्ट एवरीवेयर कन्वर्जेंट। कौन सा केस छोड़ना है? जहां हर जगह कन्वर्जेंट होती है उसको छोड़कर, और नोवेयर कन्वर्जेंट को छोड़कर, समझ लिए? यानी कि इस वाले केस और इस वाले केस को छोड़ दो। ये वो केस था जब हर एक्स के लिए कन्वर्जेंट था, ये वो केस था जब जीरो को छोड़कर जो बाकी थे उनमें से किसी के लिए भी कन्वर्जेंट नहीं था। कहते हैं इन दो केस को छोड़ दो, तो फिर बचा कौन सा? ये कहते हैं इस केस में जो हमारी पावर सीरीज है उसको क्या मिलेगा? एक पॉजिटिव नंबर आर मिलेगा। क्या मिलेगा? एक positive number R, capital R से रिप्रेजेंट किया, आर एक नोटेशन है, सच that कि ये जो सीरीज है वो कन्वर्ज कर रही है फॉर एवरी, ये जो एक्स है इसका मोड लेस देन आर। ध्यान से, Radius of convergence क्या है? जब हमें एक पॉजिटिव नंबर आर मिले, इस तरह से मिले कि हमारी सीरीज कन्वर्ज कर रही है उन सभी एक्स के लिए जब एक्स का मोड लेस देन आर है, और उन सभी एक्स के लिए डाइवर्ज करे जब मॉड एक्स क्या है, आर से बड़ा। तो Radius of convergence कब मिलेगा? जब हमारी सीरीज, इतना तो पता है सीरीज कुछ पॉइंट के लिए कन्वर्ज करेगी, कुछ पॉइंट के लिए डाइवर्ज कर रही है, तो कन्वर्ज किसके लिए करे? उन एक्स के लिए जब एक्स का मोड आर से छोटा हो, और उन एक्स के लिए डाइवर्ज करे जब उसका मॉड एक्स आर से बड़ा हो। तब कहते हैं अगर ऐसे आपको मिल जाते हैं एक्स, जब आर से छोटे पर वो कन्वर्ज कर रही है और आर से बड़े पर वो डाइवर्ज कर रही है, तो फिर ये जो आर है ना जो आपको मिला था, ये आर क्या कहलाएगा? आपका Radius of convergence. किसका? पावर सीरीज का। जो आपको गिवन होगी पावर सीरीज, उस पावर सीरीज का ये आर क्या कहलाएगा? Radius of convergence. ठीक है, फिर कहते हैं ये जो इंटरवल बना माइनस आर से आर का, है ना, क्योंकि जब हम इस मोड को खोलेंगे mod x less than R, तो माइनस आर और आर के बीच में हमारा एक्स है, है ना, तो ये माइनस आर से आर का जो इंटरवल बना इसे हम क्या कॉल करेंगे? Interval of convergence of given power series.
समझ के? तो इस टॉपिक में क्या था, एक तो ये केस छोड़ना था, एक ये केस छोड़ना था, उस केस पर जाना था जब कुछ पॉइंट के लिए कन्वर्जेंट होती है और कुछ पॉइंट के लिए डाइवर्जेंट होती है। कन्वर्जेंट हमें ऐसा ढूंढना है जब एक पर्टिकुलर नंबर जो आर है वो हमारा जो मॉड एक्स है उस आर से कम हो, उसके लिए कन्वर्ज करे, मॉड एक्स उसी आर से ग्रेटर हो तो उसके लिए डाइवर्ज करे, तो उस आर को Radius of convergence बोला जाएगा और माइनस are से आर के इंटरवल को हम इंटरवल ऑफ convergence बोलेंगे ऑफ गिवन पावर सीरीज। अब हम एक रिजल्ट पढ़ते हैं जो कि अब हम इसके बाद जो थ्योरम करने वाले हैं उसमें एक रिजल्ट यूज होगा जो कि ग्रेजुएशन में भी आया हुआ है हमारा, कॉशी रूट टेस्ट। जब हमें कोई एक इनफाइनाइट सीरीज दे रखी हो, क्या दे रखी हो, एक इनफाइनाइट सीरीज दे रखी हो, तो जिसके ऊपर समेशन चल रहा है, जैसे इसके ऊपर चल रहा है, है ना, इसके ऊपर इसका मोड और इसकी पावर क्या है, वन बाई एन करके जब limit n tends to infinity की जाए तो जब कोई लिमिट आए, ध्यान से सुनना, ये जो इनफाइनाइट सीरीज है इसमें से ये ए एन पिक किया, इसके ऊपर मॉड लगाया, उसकी पावर वन बाय एन करी और उसकी जो limit n tends to infinity करी, तो जब वो क्या आया, एक कोई फाइनाइट नंबर आया, ठीक है, वो मैंने नाम रख दिया एल। तो कहता है कि अगर ये एल वन से कम आए तो ये जो सीरीज थी ना, ये इस सीरीज को क्या बोला जाएगा, कन्वर्जेंट। और अगर आपका ये एल वन से क्या आता है, बड़ा, तो इस सीरीज को क्या बोला जाएगा, डाइवर्जेंट। तो अभी जो हम थ्योरम करने वाले हैं उसमें रिजल्ट यूज होगा कि जब कोई इनफाइनाइट सीरीज है आप उसके ऊपर ए एन लेते हो, मॉड करते हो, ए एन मतलब जिसके ऊपर भी सीरीज, मतलब जो सीरीज है ना, यहाँ पर जो भी लिखा होगा, मैं ये नहीं कह रही खाली एन, यहाँ समेशन के अंदर जो भी लिखा हुआ है आपने वो उठाना है, उसके ऊपर मॉड, फिर वन बाय एन लिमिट लगानी है, जो एक फाइनाइट नंबर आएगा, अगर वो वन से छोटा आता है तो फिर ये जो गिवन सीरीज थी ये कन्वर्जेंट हो जाती है, अगर ये वन से ग्रेटर आता है तो फिर आप कहोगे कि ये क्या हो जाती है, डाइवर्जेंट। तो वन से छोटे पे कन्वर्जेंट, वन से बड़े पर डाइवर्जेंट। तो आप करते हैं हम थ्योरम। थ्योरम देखो क्या है statement, summation n from zero to infinity a n x की power n be a power series such that limit n tends to infinity mod a n ऊपर power one by n is equal to one by r. अब हमें ये उन्होंने खुद दे रखा है ये चीज कि लिमिट ए एन का जो मॉड है उसकी power one by r is one by n is equal to one by r. और पावर सीरीज हमें क्या दे रखी है, ध्यान से, पावर सीरीज में हमारे को है summation n from zero to infinity a n into में एक्स की पावर एन। तो उन्होंने ये कहा है कि ये दो चीजें हम आपको गिवन दे रहे हैं, ये पावर सीरीज दे रहे हैं और ये लिमिट आपको गिवन दे रहे हैं। आपको क्या करके दिखाना है कि ये जो गिवन पावर सीरीज है ये क्या बन जाए, convergent with the radius of convergence r. अब Radius of convergence आर के साथ, अब Radius of convergence तो तब बनेगा ना जब मॉड एक्स आर से छोटा हो तो कन्वर्जेंट, मॉड एक्स आर से बड़ा हो तो डाइवर्जेंट। तो चलो स्टार्ट करते हैं। हमें ये चीज़ गिवन है, हम इसकी हेल्प लेंगे, ठीक है। आर हमारा कौन है? Radius of convergence. अब देखो क्या है, ये पावर सीरीज है, ठीक है। अब अभी अभी मैंने आपको कोशी रूट टेस्ट बताया। अब मैंने आपको क्या कहा था, समेशन के साथ जो है बिल्कुल पूरा लेना है, ठीक है। तो मैंने ये चीज़ पिक करनी है, ए एन इंटू एक्स की पावर एन। तो ध्यान से देखो, limit n tends to infinity a n into x की पावर एन का मोड की पावर वन बाय एन, ये पिक किया है मैंने, ठीक है। अब जब ये पिक किया है तो अगर मैं इस चीज़ को ऐसे लिखूँ, limit n tends to infinity a n का मोड अलग कर दूं और एक्स की पावर एन और इसका मोड अलग कर दूं, तो वन बाय एन इसको भी दे दूंगी, वन बाय एन इसको भी दे दूंगी। समझ रहे हो ना कि ए एन और एक्स की पावर एन दोनों का वन बाय एन था, मोड भी दोनों का था, तो मैंने ए एन का मोड अलग कर दिया, एक्स की पावर, इसकी पावर वन बाय एन अलग कर दिया और एक्स की पावर वन बाय एन अलग कर दिया, ठीक है। अब आपको पता है कि ये एन से एन तो कट गया, ये सिर्फ क्या बचा, मॉड एक्स, और यहाँ क्या हो गया, limit n tends to infinity a n का मोड की पावर वन बाय एन। अब आपको पता है ना ये वाली चीज तो पहले से गिवन है, क्या गिवन है, this is one by r. तो इसका मतलब ये मोड एक्स ऐसे का ऐसे, इसकी वैल्यू मैं क्या कर दूंगी, पुट कर दूंगी वन बाय are. तो टोटल वैल्यू क्या बन गई, मॉड एक्स बाय में आर। तो आप देख पा रहे हो कि ये जो लिमिट थी ये क्या बन चुकी है, मॉड एक्स बाय में आर। तो अब हम उसको क्या कहेंगे, याद आया, जब हमारा L वन से छोटा होगा तो कन्वर्जेंट, अगर L हमारा वन से बड़ा होगा, वन से बड़ा होगा तो डाइवर्जेंट। हमारा L ये आया ना, अब हम उसको क्या लिखेंगे, by the Cauchy root test if this number is less than one then series is convergent, if this number is greater than one then series is divergent. तो हमने तो लिख दिया। अब इसको जब मैं सॉल्व करूंगी कि जब मॉड एक्स बाई में हमारा क्या है आर, और फिर यहाँ क्या आ गया लेस देन वन, तो जब सॉल्व करूंगी तो आर कहाँ चला जाएगा, ऊपर, है ना। और जब इस वाले को सॉल्व करूंगी तो मॉड एक्स ग्रेटर आर, तो ठीक तो आ गया। जब मॉड एक्स आर से छोटा है तो तो कन्वर्जेंट आ रही है, मॉड एक्स जब आर से बड़ा है तो डाइवर्जेंट आ रही है। तो जब हमारे पास इस तरह से आर मिल जाता है तो आर को क्या कॉल किया जाता है, Radius of convergence. तो हमें यही दिखाना था कि ये पावर सीरीज कन्वर्जेंट है इस Radius of convergence आर के साथ, हो गया, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट करते हैं।
अब हमारा टॉपिक है, जैसे Radius of convergence के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, तो लिमिट के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या आता है देखते हैं। जैसे कि हमारी पावर सीरीज है summation n from zero to infinity a n x की पावर एन। कहते हैं ये जो Radius of convergence है, जब हम इस लिमिट के अकॉर्डिंग इसका फॉर्मूला दे रहे थे कि जैसे कि जो लिमिट है, limit n tends to infinity a n का मोड की पावर वन बाय एन, अभी देखा था ना पीछे क्या था, ये जो limit n tends to infinity a n का मोड वन बाय एन क्या था, वन बाय आर। तो उन्होंने क्या कहा था, ये आर और कुछ नहीं बल्कि क्या होती है, Radius of convergence. अभी थ्योरम में हम प्रूव करके आए हैं, जब इस तरह से इस सीरीज के अंदर ये जो एक्स की पावर एन के साथ जो कॉफिशिएंट दे रखा है, अगर इसके मोड की पावर वन बाय एन करके जो भी लिखा, जो भी लिमिट आती है वो वन बाय आर के बराबर होती है। तो ऑफकोर्स अगर ये वन बाय आर के बराबर है तो आर किसके बराबर हो जाएगा, वन बाय लिमिट के। तो ये हमें क्या कहना चाहता है, कहते हैं कि अगर तो लिमिट पॉजिटिव आती है तो आर की वैल्यू ये होगी, अगर लिमिट हमारी जीरो आती है तो आर क्या हो जाएगा, देखो वन बाय लिमिट आ गई जीरो, तो वन बाय जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी, तो आर हो जाएगा इन्फिनिटी। और अगर ये लिमिट इन्फिनिटी आती है तो वन बाय इन्फिनिटी क्या हो जाएगा, जीरो। तो टोटल तीनों केस डिस्कस कर दिए। जब हम लिमिट पॉजिटिव आती है तो जो लिमिट का आंसर आएगा फाइनाइट नंबर वो यहाँ पर डाल देंगे, आर की वैल्यू होगी। अगर लिमिट हमारी जीरो आती है तो वन बाई जीरो मतलब इन्फिनिटी, अगर लिमिट हमारी इन्फिनिटी आती है तो वन बाई इन्फिनिटी मतलब जीरो। तो टोटल मिलाकर वो ये कहना चाह रहा है कि अगर आपका आर क्या आता है इन्फिनिटी, अगर आपका आर क्या आता है इन्फिनिटी, तो आप ये कहोगे कि आपकी पावर सीरीज क्या है, एवरीवेयर कन्वर्जेंट। और अगर आपका आर क्या आता है जीरो, तो आप क्या कहोगे, नोवेयर कन्वर्जेंट। बस इसका सिर्फ इतना ही रोल था कि लिमिट के अकॉर्डिंग आप ये पता कर सकते हो। मतलब आप फ़ायदा ये हो गया कि लिमिट जब हम ए ये एक्स की पावर एन का जो कॉफिशिएंट है उस ए एन के मोड के ऊपर वन बाय एन करेंगे तो अगर आप लिमिट का रेसिप्रोकल करते हो तो वो आर के बराबर है। अगर आर इन्फिनिटी आता है तो आप बोलोगे कि ये पावर सीरीज एवरीवेयर कन्वर्जेंट है। अगर आपका आर जीरो आता है तो आप कहोगे कि नोवेयर कन्वर्जेंट है। और अगर कोई फाइनाइट नंबर आता है तो आर की वैल्यू आ जाएगी, सिंपल। ठीक है, अब हम कुछ रिजल्ट्स पढ़ते हैं। Some results related to infinite series. Infinite series के और क्या क्या रिजल्ट हैं जो कि आगे हमारे न्यूमेरिकल में भी काम आएँगे। ज्योमेट्रिक सीरीज कहते हैं कभी भी आपकी कोई ज्योमेट्रिक सीरीज बन रही हो, इनफाइनाइट सीरीज है, है ना, जैसे कि पहला ए, फिर a r, a r square, a r cube plus up to up to so on. कहने का मतलब ये है कि a two by a one करेंगे तो जो आर आएगा, a three by a two करेंगे जो आर आएगा वो सेम होगा, कॉमन रेशियो सेम होगा। तो अगर इनफाइनाइट जीपी सीरीज है, ज्योमेट्रिक सीरीज है, यानी कि इनफाइनाइट अगर आपकी ज्योमेट्रिक सीरीज बन रही है तो वो ये कहते हैं कि ज्योमेट्रिक सीरीज कब कब कन्वर्जेंट होती है। वो जो आपका आर आता है ना, कॉमन रेशियो जो आता है आपका आर, अगर वो आर का मोड वन से कम है, अगर आर का मोड वन से क्या है, कम है, तो आप क्या बोलोगे कि आपकी गिवन ज्योमेट्रिक सीरीज जो है वो क्या है, कन्वर्जेंट। लेकिन क्या है कंडीशन कि अगर आपका जो कॉमन रेशियो आया है उस कॉमन रेशियो का मोड करो और अगर मोड करने के बाद वो वन से कम है तब आप कहोगे कि आपकी ज्योमेट्रिक सीरीज क्या है, कन्वर्जेंट। ठीक है। सेकंड है हमारा कंपैरिजन टेस्ट, ये हमने ग्रेजुएशन में पढ़ा हुआ है। अगर आपके पास कोई दो इनफाइनाइट सीरीज हो, पॉजिटिव टर्म की है, जैसे कि एक का नाम ए एन रख दिया और एक का बी एन, मतलब एक को ए एन से रिप्रेजेंट किया, एक को बी एन से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। जैसे कि ये होगी A naught plus A one plus A two plus A three up to up to so on, ये होगी B naught plus B one, मतलब B one plus B two plus B three up to up to so on, या एन वन से चल रहा है तो ए वन से स्टार्ट, ये बी वन से स्टार्ट, ओके। तो क्या कहता है कि अगर ये जो हमने इसमें लिया यहाँ ए एन और ये जो हमने इसमें लिया ये क्या है, बी एन, ध्यान से सुनना। कहते हैं अगर ए एन वाला बी एन वाले से लेस है, ये ए एन अगर इस बी एन से क्या है, लेस है, तो फिर क्या उन्होंने बताया कि अगर कभी भी बड़े वाले की सीरीज क्या करे कन्वर्जन। अब ए एन और बी एन में से बड़ा कौन हुआ, बी एन हुआ ना, ए एन क्या हुआ, छोटा हुआ, है ना। ध्यान से समझना ये चीज। अब ए एन छोटा है, बी एन बड़ा है, चलो बीच में यहाँ इक्वल टू का साइन है, मतलब इक्वल भी हो सकते हैं। कहने का मतलब रिजल्ट क्या समझाना चाह रहा है कि अगर बड़े वाला कन्वर्जेंट होता है सीरीज में, बड़े वाली सीरीज, बड़े वाले की अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो छोटे वाले की तो कन्वर्जेंट होगी ही होगी, और अगर छोटे वाले की सीरीज डाइवर्जेंट है तो बड़े वाले की तो डाइवर्जेंट होगी ही होगी। रिजल्ट ये कहना चाह रहा है, मतलब एक ए एन है और एक साइड बी एन है, ठीक है, एक साइड ए एन और एक साइड बी एन, ये है बड़े वाला और ये है छोटे वाला। भाई अगर आपका बड़े वाला कन्वर्जेंट रख रहा है सीरीज तो छोटे वाला तो ऑटोमेटिकली लगेगा, जब बड़े वाला कन्वर्जेंट है तो छोटे वाला अपने आप है, और अगर छोटे वाला डाइवर्जेंट है तो फिर बड़े वाला भी अपने आप क्या हो जाएगा, डाइवर्जेंट। उसके बाद एक और रिजल्ट है जो कि हमारा काम आएगा कि अगर कोई सीरीज कन्वर्जेंट है, ठीक है, ये एक थ्योरम में काम आएगा रिजल्ट, अगर एक सीरीज क्या है, कन्वर्जेंट है, तो ये जो समेशन के साथ यूएन होगा ना, मतलब UN in the sense notation है, जो समेशन के साथ जो भी यहाँ पर होगा उसकी लिमिट हम क्या लेंगे, जीरो लेंगे। क्या लेंगे, जीरो। ये एक थ्योरम में हमारा रिजल्ट यूज होगा। अगर हमें एक सीरीज क्या दे रखी है, कन्वर्जेंट दे रखी है, तो समेशन के साथ जो होगा उसकी लिमिट को हम क्या लेंगे, जीरो। एक और चीज़ क्या है कि अगर लिमिट की फॉर्म में हमें दे रखा हो कोई इस तरह से, तो हमें उसे मॉड वाली फॉर्म में, एप्सिलॉन वाली फॉर्म में लिखना हो तो कैसे लिखते हैं, अगर limit n tends to infinity a n is equal to L है, तो ये वाला और ये वाला दोनों का डिफरेंस, मतलब इस चीज़ को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, दिस माइनस दिस का mod less than epsilon for all n is greater than equal to N. ये वैसे आपको मालूम भी होगा कि ये लिमिट को हम एप्सिलॉन वाली फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे, ये सीक्वेंस और ये जो उसकी लिमिट है उन दोनों का डिफरेंस का mod less than epsilon and ये जो एन है ये greater than equal to n होगा, ठीक है। और उसके बाद न्यूमेरिकल्स के लिए एक रिजल्ट यूज़ करना है। जब हम अभी आगे न्यूमेरिकल करेंगे तो न्यूमेरिकल में क्या होगा, आपको एक पावर सीरीज दी जाएगी, ठीक है। एंड आपको क्या करना है, पावर सीरीज दी जाएगी। तो जैसे अभी आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था ना कि आर का फॉर्मूला क्या है, वन बाई में limit n tends to infinity a n का मोड की पावर वन बाई एन, ये भी यूज होता है। एक और फॉर्मूला दे रहे हैं कि क्या होता है, कई बार ए एन जो है मतलब थोड़ी सी अलग फॉर्म में होता है, जैसे फैक्टोरियल वाली फॉर्म में, तो मतलब ये वाला फॉर्मूला लगाना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है। तो एक फॉर्मूला देने जा रहा है कि क्या है, आप चाहे तो ये लगा लो चाहे ये लगा लो, ठीक है। ये वहाँ यूज़ हो जाता है जहाँ पावर में कुछ ए एन, ए एन में कुछ पावर वाली फॉर्म हो, तो इससे क्या होता है पावर से पावर कट जाती है, तो ये वहाँ ईजी पड़ता है। जब कोई अलग तरह से सीक्वेंस दे रखी हो, थोड़ी सी टिपिकल टाइप हो, फैक्टोरियल टाइप हो, तो हम ये वाली लगाएंगे, ठीक है। क्या करना है, एक्स की पावर एन के साथ जो कॉफिशिएंट है वो लेंगे, उसी के अंदर एन की जगह एन प्लस वन रिप्लेस कर देंगे, वो भी लेंगे। मतलब हमें उसकी एन एथ टर्म लेनी है और एन प्लस वन एथ टर्म भी लेनी है, ठीक है। और ए एन बाई में ए एन प्लस वन का मोड के ऊपर क्या लगानी है, लिमिट। ये जो लिमिट होगी ये हमारे किसके इक्वल होगी, आर के। और ये चीज़ मैं आपको बता ही चुकी हूँ, अगर आपका आर इन्फिनिटी आता है तो दैट मीन्स एवरीवेयर कन्वर्जेंट, अगर आर जीरो आता है तो इसका मतलब नोवेयर कन्वर्जेंट, और अगर कोई फाइनाइट नंबर आता है तो सिंपल वो आर की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये न्यूमेरिकल में बहुत ज़्यादा काम आएगी। Limit n tends to infinity, ध्यान से ऊपर ए एन रखना है, नीचे ए एन प्लस वन रखना है। ये बहुत कंफ्यूजन हो जाती है कई बार एग्जाम में, हम ऊपर ए एन प्लस वन लिख देते हैं, नीचे एन। अगर आप ऊपर ए एन प्लस वन नीचे ए एन लिखोगे तो फिर यहाँ वन बाय are लिखोगे, ठीक है। तो हम क्या लिख रहे हैं, आर लिख रहे हैं, तो क्या आएगा, limit n tends to infinity mod a n by में ए एन प्लस वन का मोड, ठीक है। देखो क्या है theorem. Uh, if a power series summation n from 1 to infinity a n x की power n converges for x is equal to x naught। ध्यान से समझना, वो ये कहना चाह रहा है कि अगर कोई पावर सीरीज हमारी क्या है, कन्वर्ज कर रही है, ठीक है, summation n from 1 to infinity a n x की n converges, किस पॉइंट के लिए कर रही है, x naught के लिए कर रही है, ठीक है। Then it is absolutely convergent for x is equal to x1। लेकिन अब ध्यान से सुनना, अब उन्होंने इफ वाली कंडीशन दी है ना, इसका मतलब उन्होंने ये कहा है कि x नोट के लिए तो हम आपको क्या दे रहे हैं, कन्वर्जेंट, लेकिन ये सीरीज हमें ये प्रूव करके दिखाना है कि एब्सोल्युटली क्या है, कन्वर्जेंट है। किसके लिए कन्वर्जेंट है, x1 के लिए। अब ये x1 ऐसा है, मतलब हमारे जो x नोट पर जो कन्वर्जेंट थी उस पॉइंट से छोटे पॉइंट पर, मतलब वो ये कहना चाह रहा है, मतलब हमें रिजल्ट को समझने पर फोकस करना है कि इस पर हमें कन्वर्जेंट दे रखा है और इससे छोटे पर मोड तो लगाना ही है, इससे छोटे पर हमें क्या दिखाना है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट का मतलब है हमें मोड लगा के कन्वर्जेंट दिखाना है, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। अब आपको मैंने रिजल्ट्स दिखा दिए, कुछ भी रिजल्ट यूज हो सकता है। तो सबसे पहले हमने क्या कहा कि हमारी ये जो सीरीज है क्या है, कन्वर्जेंट। तो लिख दिया simple summation n from one to infinity a n x की power n converges for this, इस पॉइंट के लिए कन्वर्जेंट है ना, तो एक्स की जगह ये एक्स नोट पुट कर दो। भाई अगर कोई सीरीज कन्वर्जेंट है किसी पर्टिकुलर एक्स के लिए, not for all x, only for x naught, तो इस एक्स नोट को एक्स में पुट कर दो और लिख दो कि ये सीरीज क्या है, कन्वर्जेंट। तो मैंने क्या किया, ये जो एक्स नोट था इस एक्स की जगह पुट कर दिया और लिख दिया दिस सीरीज इज कन्वर्जेंट, है ना। अभी अभी मैंने आपको क्या बताया था, एक रिजल्ट लिखवाया था कि अगर हमारा समेशन यू एन क्या हो, कन्वर्जेंट हो, तो मैंने आपको क्या कहा था कि उसकी लिमिट को आप क्या लिख सकते हो, जीरो। सेम अगर मैं आपको ये कह रही हूं कि दिस पार्ट इज कन्वर्जेंट, तो इसका मतलब मैं क्या लिख सकती हूं कि limit a n x naught की power n is equal to zero, n tends to infinity, है ना। और अभी अभी मैंने आपको एक और रिजल्ट भी दिखाया था कि अगर limit n tends to infinity a n बराबर एल हो तो इसे मोड वाली फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, जिसकी लिमिट है वो, जो लिमिट आई है वो उन दोनों का डिफरेंस का mod less than epsilon for all n is greater than equal to n. तो इसका मतलब मैंने अभी अभी आपको क्या बताया कि ये रहा मेरा यू एन और ये रही मेरी जीरो, तो इसका मतलब ए एन एक्स नॉट की पावर एन माइनस में जीरो का मोड लेस देन क्या हो जाएगा, एप्सिलन, और पीछे क्या लिखेंगे, for all n is greater than n। देखो यही चीज यहाँ पर लिखी हुई है। एप्सिलन अपनी चॉइस का लेना है, ये थोड़ा बहुत हमें ध्यान रखना होता है कि किस क्वेश्चन में या किस थ्योरम में क्या लेना है, ठीक है। तो हमने ले लिया एप्सिलन को वन बाई टू, तो यहाँ पर मैंने वन बाई टू पुट कर दिया, तो ए एन एक्स नोट की पावर एन में से जब जीरो जाएगा तो वापस से वही आ जाएगा, तो इन्होंने डायरेक्ट लिख रखा था, मैंने पूरे स्टेप आपको करके दिखा दिए, ठीक है। आगे ये बात समझ कि समेशन ए एन एक्स की नॉट की पावर एन कन्वर्जेंट है, यानी कि समेशन यू एन अगर कन्वर्जेंट है तो लिमिट यू एन क्या लेनी है, जीरो, ठीक है। फिर लिमिट यू एन देखो मैंने यहाँ पर लिख के दिखाया, आपने सीधा इसके बाद ये लाइन लिखनी है, limit n tends to infinity a n x naught की power n is equal to zero. फिर उसके ऊपर ये वाला फॉर्मूला लगाना है, मतलब ये एप्सिलन वाली condition, a n minus L का मोड लेस देन एप्सिलन, तो मतलब मेरा ए एन कौन था ये और मेरा एल कौन था ये, इन दोनों का डिफरेंस का mod less than epsilon for all n is greater than equal to capital N.
अब जाकर आपने एप्सिलन की, पहले आप ये लिख लेना, फिर आप एप्सिलन की वैल्यू क्या पुट करना, वन बाई टू। तो फाइनली आपका ये चीज़ बनकर रेडी हो गई, ठीक है। यानी कि जो हमें गिवन था उससे ये रिजल्ट हमारा रेडी हो चुका है कि ए एन एक्स नॉट की पावर एन का मॉड लेस देन क्या है हमारा वन बाई टू, ठीक है। अब आपका फोकस किसके ऊपर है? फोकस तो ये है कि मुझे एक्स वन के ऊपर क्या दिखाना है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट दिखाना है, है ना। तो मैं क्या करूंगी, ए एन ये चीज है ना, यहाँ एक्स वन इसको लेके चलूंगी, लेके चली। अच्छा, अब इसको तो लेके चली, पर गिवन तो एक्स नॉट है, जो गिवन है उसकी तो हेल्प लेनी है ना, तभी तो कोई हम रिजल्ट अपने गिवन के अकॉर्डिंग प्रूव कर पाएंगे। तो अब मुझे तो इसमें एक्स नॉट दिख नहीं रहा, और जब तक एक्स नॉट आएगा नहीं मैं कुछ काम नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि गिवन तो एक्स नॉट से रिलेटेड है। मैंने एक्स नॉट की पावर एन से मल्टीप्लाई भी कर दिया, एक्स नॉट की पावर एन से डिवाइड भी कर दिया, ठीक है। मल्टीप्लाई वाला इसको दे दिया, डिवाइड वाला इसको दे दिया, मतलब जैसे मॉड था दोनों के ऊपर अलग अलग कर दिया, एक्स नॉट की पावर एन मल्टीप्लाई भी डिवाइड भी। अब ये वाली चीज मेरी कौन है, this is less than one by two. तो मैंने क्या किया, ये तो यूं का यूं रखा, इसकी जगह क्या लिख दिया, लेस देन वन बाई टू। पीछे क्या है, for all n is greater than equal to n, क्योंकि ये इस वन बाई टू को पुट करने के साथ मिला है। यहाँ तक क्लियर। अब आप देख रहे हो ये वाली चीज मेरी लेस देन वन बाई टू ये चीज आ गई, यानी कि फाइनली मैं यहाँ तक पहुंच चुकी हूँ, ए एन एक्स वन की power n less than one by two x one by में एक्स नॉट की पावर एन। आपको जो मैंने रिजल्ट अभी दिखाए थे चार, आप देख पा रहे हैं कि सारे रिजल्ट कहीं ना कहीं यूज हो रहे हैं। समेशन यू एन वाला भी हुआ, लिमिट ए एन वाला भी हुआ, अब ज्योमेट्रिक सीरीज वाला भी होगा और कंपैरिजन टेस्ट भी होगा। कंपैरिजन टेस्ट क्यों कि ये मेरा ए एन हो गया, ये मेरा बी एन हो गया। अगर मैं तुम्हें ये बता दूं कि ये बी एन कन्वर्जेंट है तो ये वाला ए एन भी कन्वर्जेंट होगा ना, अगर इसका नाम मैं ए एन रखूं, इसका बी एन रखूं। अब मैं इसका क्यों नहीं बता पा रही, इसका क्यों बता पा रही हूँ, क्योंकि ये मेरी नॉन सीरीज है। नॉन सीरीज मतलब ये मेरी ज्योमेट्रिक सीरीज है, मैं इसके बारे में रिजल्ट जानती हूँ। तो मैंने क्या किया, ये उठा लिया, ये चीज इसको उठा लिया। हम जानते हैं कि ये सीरीज कैसी है, ज्योमेट्रिक सीरीज है, है ना, क्योंकि जब मैं पहले यहाँ वन डालूंगी, फिर टू डालूंगी, फिर थ्री डालूंगी, आप देखना इसका कॉमन रेशो क्या आएगा, सेम। आपको मैं करके भी दिखाती हूँ, ये देखिए एक्स वन एक्स नॉट की पावर वन मोड डाल के, ठीक है, एक्स वन फिर एक्स नॉट की पावर टू मोड डाल के, फिर एक्स वन एक्स नॉट की पावर थ्री, लाइक that. जब हम इसको और इसको डिवाइड करेंगे तो जी हमारा जो कॉमन रेशो आएगा वो क्या आएगा, ये इसको और इसको डिवाइड करेंगे तो भी कॉमन रेशो क्या आ रहा है, ये, इसका मतलब आर सेम आ रहा है, है ना, विद मॉड। तो हमने क्या कहा, this is a geometric series with a common ratio, ये है कॉमन रेशो, है ना, और ये कॉमन रेशो जो मेरा है ये क्या है, वन से कम है।
समझ रहे हो? ये कॉमन रेशो मेरा क्या है, वन से कम है। तो अब हमारे पास, आप कहोगे अब ये वन से क्यों कम है, है ना, ये चीज आएगी ना दिमाग में कि ये वन से कम क्यों है। भाई ये खुद देखो गिवन है एक्स वन का मोड एक्स नोट से क्या है, कम। तो जब मैं एक्स नोट को नीचे उतारूँगी तो ये चीज क्या बन गई, यही मेरा कॉमन रेशियो बन गया। तो इसका मतलब ये एक ज्योमेट्रिक सीरीज हो गई जिसका कॉमन रेशियो वन से क्या है, कम है। तो इसका मतलब ये वाला पार्ट हमारा क्या हो गया, ज्योमेट्रिक सीरीज। अब किसी के दिमाग में आएगा मैडम वन बाई टू भी तो साथ है, जब ये है तो ये तो वन बाई टू तो साथ में हर एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। This part is also convergent, तो दिस पार्ट इज कन्वर्जेंट। अगर बड़े वाले की सीरीज कन्वर्जेंट है तो छोटे वाले की सीरीज भी क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी विद मॉड। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि दिस पार्ट इज मोड के साथ क्या है, कन्वर्जेंट। और जब कोई सीरीज मोड के साथ कन्वर्जेंट होती है तो उसे बोलते हैं एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। अब ये आगे हमारे रिजल्ट्स में भी काम आएगी। रिजल्ट्स में क्या काम आएगी कि अगर कोई पावर सीरीज किसी के लिए कन्वर्जेंट है तो उससे छोटे वाले के लिए भी कन्वर्जेंट होगी अगर उसका मोड उससे क्या है, छोटा। ठीक है, नेक्स्ट थ्योरम देखो क्या दे रखी है। If a power series this is diverges for this, अगर एक एक्स डैश, मतलब ये हमें क्या दे रखा है उन्होंने, एक summation n from one to infinity a n x की पावर एन। ठीक है, ये उन्होंने हमें कहा है कि इस एक्स डैश के लिए ये क्या करती है, डाइवर्ज। बहुत ध्यान से समझना, एक्स डैश के लिए क्या करिए, डाइवर्ज। तो आपको ये दिखाना है कि ये इस पॉइंट के लिए भी, मतलब अगर किसी पॉइंट के लिए डाइवर्ज कर रही है तो फिर एक्स डबल डैश के लिए भी डाइवर्ज करेगी। अब एक्स डबल डैश ऐसे ही नहीं कोई नाम है, नो कंडीशन, ध्यान से हमें कंडीशन देखना है। मतलब अगर छोटे वाले के लिए डाइवर्ज कर रही है तो उससे बड़े वाले के लिए भी क्या करेगी, डाइवर्ज। जैसे अभी हम पढ़कर आए थे ना भाई, अगर हमारी एक्स नोट के लिए एक सीरीज कन्वर्ज कर रही है तो फिर एक्स नोट से छोटे वाले पॉइंट के लिए भी कन्वर्ज करेगी। यहाँ पता है कि एक्स नोट एक्स वन तो जस्ट नाम है, मेन हमारे को इस पर फोकस करना है। बड़े के लिए कन्वर्ज थी तो छोटे के लिए करेगी, और अगर हमारे पास छोटे के लिए डाइवर्ज है तो फिर बड़े के लिए क्या करेगी, डाइवर्ज करेगी। यहाँ पर ये कंडीशन है, देखो लिखी हुई है ना कि अगर एक्स डैश के लिए डाइवर्ज करती है तो एक्स डबल डैश के लिए भी डाइवर्ज करेगी, लेकिन ये डबल डैश हमारा क्या होना चाहिए, हमारे वाले एक्स डैश से बड़ा होना चाहिए। ठीक है, चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। अब हमें तो ये दिखाना है, बट हम अपने कन्वर्जेंट का रिजल्ट तो जानते हैं। अब हमें ये तो पता है कि चलो ये डाइवर्ज तो करती है, चलो हो गया। अब एक्स डबल डैश में पता है कि हमारे एक्स डैश के मोड से बड़ा है। अब हमें ये दिखाना है ना कि एक्स डबल डैश के लिए डाइवर्ज करे, यही दिखाना है ना, प्रूफ तो यही करना है कि एक्स डबल डैश के लिए डाइवर्ज करे। हम जान के ना उल्टा मान लेंगे कि नहीं हमारा तो एक्स डबल डैश के लिए ना कन्वर्ज करती है, और अगर एक्स डबल डैश के लिए कन्वर्ज करती है तो अब थ्योरम ने क्या कहा था, ध्यान से सुनो भाई, अगर आप कह रहे हो, आपने आप जान के सपोज कर लिया कि एक्स डबल डैश के लिए मेरी सीरीज कन्वर्ज करती है, तो पीछे वाले थ्योरम ने क्या कहा था, अगर किसी पॉइंट के लिए कन्वर्ज करेगी तो उससे छोटे के लिए भी उसे क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ज। और ये तो गिवन है कि एक्स डबल डैश का मोड से छोटा हमारा एक्स डैश का मोड है, है ना, एक्स डैश का हमारा क्या है मोड, यानी कि ये मेरा एक्स डबल डैश है और ये मेरा क्या है एक्स डैश। तो अगर आप कह रहे हो कि मेरी इसके लिए कन्वर्ज करती है तो पिछली थ्योरम कहती है फिर इसके लिए भी कन्वर्ज करेगी, विच इज अ कॉन्ट्राडिक्शन। इसके लिए तो क्या है डाइवर्ज है। तो देखो हमने यही चीज लिखी हुई, it must be convergent for this, भाई इसके इससे छोटे के लिए हर पॉइंट के लिए कन्वर्ज करेगी, और क्योंकि एक्स डैश तो हमारे एक्स डबल डैश के मोड से छोटा है तो विच इज अ कॉन्ट्राडिक्शन। हमने ऐसा क्या एज्यूम कर लिया था जो गलत हो गया, हमने एज्यूम कर लिया था कि एक्स डबल डैश के लिए कन्वर्ज करती है, इसका मतलब एक्स डबल डैश के लिए कन्वर्ज नहीं करती बल्कि क्या करती है, डाइवर्ज करती है। ठीक है, तो ये टॉपिक हमारा यहीं फिनिश होता है। ठीक, पावर सीरीज का, जिसमें हमने पावर सीरीज पढ़ी, Radius of convergence पढ़ा, इंटरवल ऑफ convergence पढ़ा, दो थ्योरम्स पढ़ी। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स करेंगे। बाय।